नमस्कार, मैं दीपक स्वागत करता हूं आपका GYAN LEARNERS पर। और आज हम देख रहे हैं class 9 maths में जो एक्सरसाइज 1.5 चल रही है आपकी, Chapter-1 आपको याद है Number Systems, ठीक है। उसमें आज हम एक्सरसाइज 1.5 का मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन देखने वाले हैं, that is question number 4, ठीक है। तो इस क्वेश्चन में हमें क्या करना है, कह रहा है कि रिप्रेजेंट अंडर रूट या स्क्वायर रूट 9.3 ऑन द number line. देखिए अगर आपके पास क्या होता है, देखिए अगर आप बोलते कि ये number line यही होता ना कि भाई इधर 0, इधर पॉजिटिव 1 2 3 4 5 6 ऐसे नंबर चलते हैं। अगर बोला जाए कि भाई 3 को दिखाओ number line पे तो आप दिखा दोगे कि ये सर 3। अगर मैं बोलूँ 5 दिखा दोगे तो आप 5 भी दिखा दोगे, ठीक है। मैं बोलूँगा 3.5 दिखाओ तो 3.5 इनके बीच में आ जाएगा, यहाँ आ जाएगा आपका 3.5 भी आप दिखा दोगे, ठीक है। इसी तरह के मतलब जो नंबर है जैसे कि 3.7 बोलो तो 3.7 आप सेवन पार्ट कर लेंगे, 1 2 3 4, और यहाँ कहीं आपका क्या आएगा 3.7 आ जाएगा बढ़िया करके, ठीक है। लेकिन प्रॉब्लम किसकी है, ये देखिए अंडर रूट के अंदर है और फिर दूसरा डेसिमल में भी है। तो देखिए आपको बता रखा है मैंने इससे पहले एक्सरसाइज 1.2 में जब मैंने बताया था, मैंने वहां पे अंडर रूट 5 को number line पे दिखा रखा है, ठीक है। ऐसे number line पे हम अंडर रूट 5 को कैसे दिखाया था आप वो वीडियो जरूर देखें, ठीक है। इसी तरह का वहां पे बताया था कि मैंने हम अंडर रूट 2 अंडर रूट 3 कुछ मैंने होमवर्क में दिया होगा, इन नंबर को भी हम number line पे दिखा सकते हैं और कैसे दिखाया था इसके लिए आपको एक्सरसाइज 1.2 देखनी पड़ेगी, ठीक है। तो ये क्या है आपके इरेशनल नंबर है, यानी कि स्क्वायर रूट के अंदर अगर प्राइम नंबर आ जाए तो उसे हम क्या बोलते हैं, इरेशनल नंबर। लेकिन ये तो दिखा दिया था, अब ये, ये वैसे करके नहीं दिखाया जा सकता जैसे इनको दिखाया। क्यों? क्योंकि देखिए अगर ये केवल जो है जैसे कि 5 होता तो हम दिखा देते इस मेथड से, अगर 3 होता कुछ होता, लेकिन ये पॉइंट में आ गया यानी कि डेसिमल में आ गया 9.3, तो 9.3 अगर वैसे होता नॉर्मल तो 9 के बाद कहीं आता, लेकिन ये तो अंडर रूट के अंदर है, इसका वैल्यू लगभग कितना आएगा 3 पॉइंट समथिंग आएगा। अब मुझे नहीं पता एग्जैक्ट कि समथिंग कितना होगा, इसके लिए प्रॉपर हमें फिर वो निकालना पड़ेगा लॉन्ग डिवीजन मेथड से इसको। तो देखिए इसको कैसे निकालेंगे, फिर ऐसे नहीं निकाल सकते एक्सरसाइज 1.2 की तरह, क्योंकि ये डेसिमल नंबर है, वो डेसिमल नहीं थे, इसका ध्यान रखना पड़ेगा, ये डेसिमल है। तो इसको दिखाने का तरीका आप समझिए बढ़िया से, ठीक है। आप भी जो है पेंसिल स्केल निकाल लें, इसको रिप्रेजेंट करेंगे number line पे। तो देखिए इसके लिए आपको क्या करना है, 9.3 कि जो 9.3 है उसके बराबर यानी कि सेंटीमीटर में, क्योंकि हम भाई जो हमारे पास कॉपी अवेलेबल होती है उसमें हम केवल सेंटीमीटर में ही खींच सकते हैं, मीटर किलोमीटर में तो मुश्किल ही है, ठीक है। तो देखिए हम 9.3 की एक लाइन खींच लेते हैं, कितने की बोला आपने, 9.3 की। देखिए आप इधर से खींचे क्योंकि इधर हमें स्पेस जरूरत पड़ेगी। एक 9.3 यूनिट की एक लाइन खींचे आप, स्ट्रेट लाइन, ठीक है, 9.3। तो आप देखेंगे यहां से मैंने शुरू किया ये, ठीक है, यहाँ से शुरू किया मैंने ये जीरो से लेकर और कहाँ तक जाएंगे, हमने कहा 9.3 तक। तो देखिए ये आ रहा है लगभग 9.3 मेरा ये आ रहा है, ठीक है। यहाँ पे आप 9.3 को छोड़ दें, ठीक है। अब ये आपका जो है ये, ये लाइन आ गई आपको। मान लीजिए कि ये जो आपका जो शुरू वाला पॉइंट है, सपोज कीजिए ये पॉइंट आपका ए है, ठीक है। सपोज कीजिए ये पॉइंट आपका ए है and this point is B, ये वाला पॉइंट आपका बी है, ठीक है। आप, अ, पेंसिल से बनाए, मैं पेंसिल इसलिए बना रहा हूँ ताकि आपको क्लियर दिखे, ठीक है, साफ साफ दिखे इसलिए, ठीक है। अब ये 9.3 यूनिट के कितने यूनिट के, ध्यान रखना ए बी is 9.3 unit की एक लाइन खींच दी हमने, स्ट्रेट लाइन। अब हमने क्या करना है, हमने एक्स्ट्रा यहाँ से एक लाइन बढ़ानी है, ठीक है, बी से कितना यूनिट आगे खींचना है इसको, 1 यूनिट आगे खींचना है। ध्यान दीजिए आपको एक्स्ट्रा लाइन खींचनी है 1 यूनिट, 1 यूनिट यानी कि हमारा 1 सेंटीमीटर होगा, ठीक है। ये 1 सेंटीमीटर की एक और लाइन मैंने यहाँ पे ड्रॉ कर दी, ठीक है, 1 सेंटीमीटर की। ध्यान दीजिए स्ट्रेट लाइन, ये हमने एक नया पॉइंट जनरेट कर दिया and this point is called C. इस पॉइंट को क्या नाम दे रहे हैं हम, सी। ध्यान देना ये बी सी कितना है, 1 यूनिट के इक्वल है, क्या है, 1 यूनिट, ठीक है, यानी कि 1 सेंटीमीटर, ठीक है, यहाँ से यहाँ तक क्लियर है, 1 सेंटीमीटर। और ये कितना बोला आपके लिए, 9.3, ये 9.3 यूनिट, यूनिट मतलब हम सेंटीमीटर की कर रहे हैं, और ये कितना बोला, 1 सेंटीमीटर की लाइन है, ठीक है। अब हमको आगे क्या करना है इसको दिखाने के लिए कि इसको कैसे हम number line पे दिखाएं, तो सबसे पहला काम है मेरा, इस पूरा जो एसी आपको दिख रहा है एसी, इसका बाइसेक्टर कर दो। बाइसेक्टर का मतलब होता है आधा, ठीक है, मतलब मिड पॉइंट खोजना है। अब आप ऐसे भी खे-, बता सकते हैं कि मिड पॉइंट सर इसका बीच का कितना होगा, ऐसे भी कर सकते हैं, लेकिन आप प्रॉपर किससे करें, स्केल से करें तो ज़्यादा अच्छा होगा कि आप प्रॉपर यानी कि मोर देन हाफ डिस्टेंस ले लें। कितना डिस्टेंस लें, मोर देन हाफ डिस्टेंस, आधे से ज़्यादा डिस्टेंस लेके आप एक पॉइंट ए से लगाएं, इस तरह से कट लगाएंगे एक पॉइंट आप, ठीक है, इस तरह से आप कट लगा लें, यहाँ से इधर भी लगा लें, ठीक है। अब यही चीज़ आपने किधर से भी करनी है, देखिए यहाँ ऐसे कट लगा लें, ठीक है। आप यही काम आपने कहाँ से भी करना है, सी से भी करना है, क्योंकि हमने कहा कहाँ से लगाना है, ये ए सी का बाइसेक्टर करना है। आपको बाइसेक्टर पता होगा कि ए और सी किसी भी पॉइंट से ले लो, मोर देन हाफ डिस्टेंस करके दो आर्क हमने लगा दिए। यही आर्क अभी ये कंपास का जितना था उतना ही लेना है, ठीक है। आपको इसको कंपास को कम ज़्यादा नहीं करना, एक आर्क फिर इधर से और एक आर्क आपको फिर किधर से लगाना है, इधर से लगा देना है, क्लियर है। देखिए साफ साफ दिख रहा होगा आपको। अब आपको क्या करना है, जहां पे एक दूसरे को कट करनी है, ये देखिए इस तरह से यहाँ से और यहाँ तक आपको एक लाइन खींच देनी है, स्ट्रेट लाइन, ठीक है। आपको एक स्ट्रेट लाइन खींच देनी है, आप खींच दे या आप डॉटेड भी ले सकते हैं, ठीक है, डॉटेड लाइन, ठीक है, क्योंकि हमें मिड पॉइंट की ज़रूरत है, ना कि जो मेन लाइन है उसकी ज़रूरत नहीं है, ठीक है, हमको मिड पॉइंट चाहिए। तो मैंने एक डॉटेड लाइन क्या कर दी, खींच दी, ठीक है। तो ये हमारा जहाँ पे कटेगा यही आपका क्या है, मिड पॉइंट है, दैट इज इसको मान लिया हमने ओ पॉइंट। क्या मान लिया इसको, ओ पॉइंट हमने दे दिया। देखिए मिड पॉइंट किस किस का ये ए सी का, आप इसको मेजर करके भी देख सकते हैं, जितना ये होगा उतना ही ये होगा ओ सी, ठीक है। यानी कि जो ओ ए होगा वही आपका ओ सी होगा। अब क्या करना आपने, अब इस ओ पॉइंट को एज अ सेंटर ट्रीट करना आपको, इसको सेंटर की तरह लेना है और यहाँ ए इतनी रेडियस लेके, कितनी ओ ए के बराबर रेडियस, ठीक है। ओ ए बोलो या आप ओ सी बोलो, क्योंकि बात तो बराबर ही है भाई, ठीक है। ओ ए बोलो या ओ सी बोलो, ठीक है। तो यहाँ से एक आपने क्या खींचना है, आपने एक ये सेमी सर्कल खींच देना है। क्या खींच देना है, सेमी सर्कल। सेमी सर्कल का मतलब होता है आधा, ठीक है, सर्कल आधा। तो देखिए सेमी सर्कल हमने खींच दिया, देखिए तो बिल्कुल सही आ रखा है, ए और सी बिल्कुल मिल गए, इसका मतलब हमारा बाइसेक्टर क्लियर है, बढ़िया है, ठीक है, साफ साफ है। अब आपने क्या करना है, देखिए जब ये आ जाएगा आपका तो आपने इस बी पॉइंट से एक 90 डिग्री का एंगल खींचना है। आप चाहें तो कंपास से भी खींच सकते हैं या आपके पास जो प्रोटेक्टर है डी है उससे भी आप खींच सकते हैं 90 डिग्री का एंगल, ठीक है। यहाँ से कंपास से थोड़ा हमें कन्वीनियंस रहेगा, क्योंकि अगर वहाँ पे 90 खींचेंगे तो बिल्कुल जो है जो पिक्चर है वो बिल्कुल गंदा लगेगा आपको, ठीक है, पहचाना नहीं जाएगा कि क्या क्या करा, ठीक है। तो 90 डी से बना लें, प्रोटेक्टर से कोई दिक्कत नहीं। ये देखिए 90 डिग्री का एंगल बी से बनाना, ध्यान रखना, मैंने बी पॉइंट पे रखा है, ये देखिए बी पॉइंट पे रखा हुआ है और ये 90 आपका आ रहा है, ठीक है, यहाँ पे। तो अब मैं क्या करूँगा, इसको स्ट्रेट लाइन मिला दूंगा और कहाँ पे कट करेगा ये सेमी सर्कल को, ये सेमी सर्कल को आपका करेगा कट यहाँ पे, ठीक है। ध्यान से देखिए एक बार थोड़ा सा हम चेक कर लेते हैं कि वाकई में 90 आ रहा है कि नहीं आ रहा है, ठीक है। तो ये आ रहा है 90 इधर आ रहा है, ठीक है। थोड़ा हल्का सा देखिए आप ध्यान से कि कहाँ पे आ रहा है, ठीक है। अब मैंने कहा इसको आप स्ट्रेट लाइन से इसको मिला दें, ठीक है। तो हमें ऊपर खींचने की ज़रूरत तो है नहीं लाइन, केवल नीचे की ज़रूरत है जहाँ पे ये सेमी सर्कल को कट करेगा, ठीक है। तो ये नया पॉइंट आ गया आपका बी डी, ठीक है। क्या हो गया, बी डी। और यही बी डी आपका किसको दिखा रहा है, यही दिखा रहा है आपका अंडर रूट 9.3 को दिखाता है। किसको दिखाता है ये बी डी, यही बी डी आपका मैंने कहा अंडर रूट 9.3 को दिखाएगा। तो ये तो सर ऊपर हो गया, हमें तो number line पे दिखाना है। तो देखिए number line पे दिखाने के लिए आप क्या करेंगे, ध्यान देना कैसे कैसे खींचा, पूरा स्टेप फॉलो कीजिए, वीडियो को एक बार दोबारा से देखते रहिए, ठीक है। अगर कहीं पे दिक्कत हो तो हमने स्ट्रेट लाइन आगे इसको खींच दी, ठीक है, जितना चाहिए उतना ही लेंगे, ठीक है। स्ट्रेट लाइन इसको आगे हम खींच लेते हैं, ये इसको बढ़ा दिया आगे, हमें तो number line पे दिखाना ना, number line तो ये है आपकी, ठीक है, ये ऊपर थोड़ी ना है। तो देखिए हम कैसे करेंगे, हमने ये बी डी है ना, ये कितना देखिए 9.3 है इतना, ये देखिए इसको थोड़ा कम कीजिए कंपास को, कंपास को इतनी डिस्टेंस लेनी है आपने जितनी ये बी डी है। देखिए बी डी जितना आपका ये बी डी है इतना ही आप लेंगे, ठीक है। ये हमने बी डी के इक्वल ले लिया। देखिए ये दिख रहा है आपको, देखिए कंपास की और ये जो मैंने पेन ले रखा उसकी नोक मिल रही है, देखिए बी डी। तो ये रूट नाइन पॉइंट थ्री है, दैट इज़ बी से। तो मैंने इसको ये खींचा इस तरह से, ये आर्क खींचा और ये कट कर रहा है यहाँ इस लाइन को कहाँ पे कट किया, एक नया पॉइंट हो गया देखिए आपका ई पॉइंट, ठीक है। तो ई पॉइंट आ गया आपका। तो कहने का मतलब ये जो बी ई है वही क्या आपका nine point, root nine point three है। ये आपने number line पे ये पोजीशन दिखा दी कि ये है sir under root nine point three. तो मैं क्या बोल रहा हूँ ध्यान से देखिए, आप बढ़िया करके पिक्चर को समझें कि हमने क्या बोला भाई। हमने कहा कि सबसे पहले आपने ए बी खींचा, आपने क्या खींचा, ए बी खींचा, ठीक है। आप लिख सकते हैं स्टेप स्टेप वाइज, आप अगर कंस्ट्रक्शन आप लिखना चाहते हैं तो आपको मैं लिख के बता सकता हूं कि कैसे कैसे आप करेंगे, ठीक है। तो स्टेप क्या क्या किया आपने, स्टेप ऑफ कंस्ट्रक्शन बोल सकते हो, ठीक है। स्टेप क्या क्या थे, तो पहला स्टेप तो था आपका कि आपने क्या किया, मार्क किया, मार्क मतलब लगाया, मार्क द डिस्टेंस कितनी, द डिस्टेंस 9.3 यूनिट। अब यूनिट मतलब हम हमने सेंटीमीटर ले रखा है, ठीक है। कहाँ से लिया, फ्रॉम अ फिक्स्ड पॉइंट, एक फिक्स पॉइंट आपके पास है, ठीक है, ये फिक्स पॉइंट है ना, from a fixed point, point का नाम क्या आपका ए है, ठीक है, fix point A on a given line, on a given line, जो हमको ये लाइन है, ठीक है, स्ट्रेट गिवन लाइन, ठीक है। आप ऐसा लिख लें बढ़िया करके, given line and to obtain, ठीक है, इससे क्या मिलेगा, ठीक है, टू ऑब्टेन हमको एक नया पॉइंट मिल गया, टू ऑब्टेन प्राप्त हुआ, ठीक है। अब पॉइंट बी, हमको पॉइंट क्या मिल गया, बी हो गया। यहाँ ए से यहाँ बी तक हमने कितना खींच दिया, 9.3 खींच दिया, ठीक है, ये आपको मिल गया। और ध्यान रखना मैंने कहा ए बी कितना आपका, ए बी यानी कि आपका है 9.3 यूनिट, यूनिट मतलब हमने ले रखा सेंटीमीटर, क्लियर है। तो अब दूसरा स्टेप क्या होगा सर, दूसरा स्टेप होगा, अब आपने क्या किया, मैंने कहा बी से आपने वन सेंटीमीटर प्रोड्यूस किया आगे की और, तो ठीक है, हम यहीं से लिखेंगे कि from B point, from point B, ठीक है, मार्क हमने लगाना है एक डिस्टेंस, मार्क चिन्हित करना है एक डिस्टेंस कितना, ऑफ वन सेंटीमीटर, यूनिट का मतलब सेंटीमीटर है, ठीक है, क्लियर है। वन यूनिट कहाँ से, one unit and and mark the new point, and mark the new point. इससे हमें क्या मिलेगा, एक नया पॉइंट मिल गया, एक नया पॉइंट इससे हमें मिल जाएगा, ठीक है। नया पॉइंट क्या मिल गया, सी मिल गया, नया पॉइंट क्या मिल गया, सी हमें मिल गया, ठीक है। अगला स्टेप होगा जब ये सी मिल जाएगा हमें, उसके बाद हमने ए सी का क्या किया, बाई सेक्टर किया, ठीक है। तो हम क्या करेंगे, फाइंड द मिड पॉइंट, हमने मिड पॉइंट को फाइंड करेंगे। मिड पॉइंट किसका, mid point of A C, A C का तो किया हमने ए सी, ठीक है, and it is point O, ठीक है, ये पॉइंट क्या आ गया, ओ आ गया, क्लियर है। मिड पॉइंट आपने कर लिया, डन है यहाँ तक। चलिए अब क्या करना आपने कि फ्रॉम जो ओ पॉइंट है, ठीक है, फ्रॉम पॉइंट ओ, ठीक है, इसको यानी कि सेंटर मानना है, ठीक है। आई बात में ड्रॉ करना है आपने, ड्रॉन सेमी सर्कल, क्या करना है, सेमी सर्कल को आपने ड्रॉ करना है। सेमी सर्कल कितना, एज रेडियस, कितनी रेडियस लिया आपने, रेडियस ओ ए या ओ सी, बात एक ही है, ठीक है। एज रेडियस ओ ए ले लो या ओ सी ले लो, क्लियर है। उसके बाद अगला स्टेप क्या करना है आपने, पांचवा स्टेप किया आपने कि भाई हमें क्या खींचना है कि परपेंडिकुलर खींचना है, ड्रॉन परपेंडिकुलर, ठीक है, कहाँ पे, ऑन एसी पे, किस पे खींचना है, एसी पे हमें परपेंडिकुलर खींचना है। देखिए ये पूरी लाइन एसी है ना, एक परपेंडिकुलर खींचना है, ठीक है, एट पॉइंट कहाँ पर, एट पॉइंट बी पर, बी वाले पॉइंट पर, क्लियर है। एंड इंटरसेक्टिंग, इंटरसेक्ट करेगा, इंटरसेक्टिंग किसको, सेमी सर्कल को, सेमी सर्कल, सेमी सर्कल कहाँ पे कर रहा है, देखिए सेमी सर्कल एट डी, ठीक है। सो हमने क्या किया, हमने किया, सो देखिए हमने एक ये परपेंडिकुलर खींचा ना आपका 90 डिग्री है भाई, 90, ठीक है, परपेंडिकुलर का मतलब होता है आपका 90 डिग्री, ठीक है, दैट इज 90 डिग्री। तो अब हमने क्या खींचना है कि सो आपका बी डी इक्वल टू आ गया कितना, सो यहाँ पर आ गया बी डी इक्वल टू आपका आ गया under root nine point three, this is a nine point three, ठीक है। नाउ ठीक है, अगला स्टेप, ठीक है, सिक्स वाला फ्रॉम पॉइंट बी, ठीक है, ड्रॉ, ड्रॉ करना है एन आर्क, ठीक है, एन आर्क, आर्क का नाम क्या है, बी ई, ठीक है, और बी ई किसके इक्वल है, बी डी, ठीक है, इज 9.3, क्लियर है। हमें इस बी से एक आर्क खींचना है, ये देखिए आर्क खींचा यहाँ से इतना B D equal to this, ठीक है, तो ये बी ई खींचा तो ये बी ई जो है बी डी को ही दिखा रहा है, क्लियर हुआ। तो एक चीज़ तो आपको क्लियर हो गई होगी कि हमने जो है ए सी कितना लिया था, ए सी लिया था हमने 9.3 सेंटीमीटर, बी सी कितना लिया था भाई हमने 1 सेंटीमीटर, और हमारा बी डी कितना आया जी, बी डी आया हमारा स्क्वायर रूट 9.3, और जो बी ई है, बी ई भी किसके इक्वल है, बी डी ही को दिखा रहा है, यानी कि यही आपका 9.3 है। तो हमने बी ई जो आपको दिख रहा है यही number line पे बी से ई तक की डिस्टेंस कितनी है, अंडर रूट 9.3 है, ठीक है, इसको हमने आपको बता दिया है। अब देखिए चलिए प्रूफ भी करते हैं, वेरीफाई करते हैं कि ये 9.3 कैसा आया है अंडर रूट में, क्योंकि नापना तो बड़ा मुश्किल है क्योंकि अंडर रूट के अंदर है, ठीक है, तो ये भी तब वही होगा, तो कैसा है इसको हम वेरीफाई करते हैं। तो देखिए आगे इसका पिक्चर मैं दोबारा ड्रॉ करता हूँ, ठीक है।
तो चलिए इसको वेरीफाई करते हैं हम कि बी डी इक्वल टू कितना आया, 9.3 थ्री, ठीक है। तो जो पीछे पिक्चर था उसको मैंने एक बार दोबारा से खींच लिया आपको वेरीफाई करने के लिए कि जो ये बी डी डिस्टेंस आ रखी है ये वाकई में अंडर रूट 9.3 है कि नहीं है, ठीक है। ये एक्स्ट्रा चीज़ नहीं बनाया मैंने, ये दिखाना क्योंकि ये इसी के इक्वल है बी, देखिए B equal to B D, तो इसी से काम चल जाएगा। अगर ये 9.3 है तो ये भी अंडर रूट 9.3 होगा। तो देखिए मैंने एक अलग से आपके लिए पिक्चर बना दिया है, ठीक है। अब जरा ध्यान दीजिए, कुछ इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट चीज़ें इसमें होने वाली है, ठीक है। तो इसको मुझे चेक करना है ये कि टू वेरीफाई कि B D equal to this 9.3। तो हम क्या करेंगे, ध्यान दीजिए, हम लेट करेंगे, ध्यान दीजिए हम लेट करेंगे कि लेट कीजिए आप, लेट कि जो 9.3 है वो आपका x है, कितना है, x है। देखिए 9.3 को मैंने x मान लिया, तो x मानने से क्या होगा कि आपके पास 9.3 आए या 9.6 आए, 5.2 आए, 5.3 आए, 4.3 आए, 2.9 आए, कुछ भी आ जाए, उन सबको आप इसी तरह से कर सकते हैं। एक बार इसको देख लिया बढ़िया करके, ठीक है, कि इसको कैसे करेंगे। यानी कि अगर मैं दोनों तरफ अंडर रूट लगा दूं तो 9.3 कितना हो गया, अंडर रूट एक्स हो गया। कहने का मतलब मैं इसको ऐसे ही बोल सकता हूं, to verify B D equal to this and equal to under root x, ठीक है। तो यानी कि ये यानी कि अंडर रूट एक्स है, तो एक्स यानी कि एक जनरल फॉर्म बन जाएगी। इससे आप कोई भी जो नंबर है, जरूर नहीं कि 9.3 हो, किसी को भी वेरीफाई कर सकते हैं। तो बड़ा इंपॉर्टेंट होने वाला है, ठीक है, आगे भी। तो देखिए इसमें थोड़ा मैं कंस्ट्रक्शन का काम करूंगा, यानी कि कुछ एक्स्ट्रा काम मुझे करने पड़ेंगे। देखिए आपको पता है 90 है, तो देखिए मैंने किया इस पॉइंट को, ठीक है, ये डी पॉइंट को मैंने यहाँ ओ पे मिला दिया। देखिए ध्यान से देखिए, इस डी पॉइंट को मैंने ओ पर मिला दिया, ठीक है, खींच दिया मैंने ओ, ये ओ डी खींच दिया, ठीक है, कितना खींच दिया, ओ डी मैंने खींच दिया। ध्यान से देखिए ओ डी मैंने खींच दिया। देखिए 90 डिग्री है तो आराम से इसमें पाइथागोरस थ्योरम लग सकती है। आपको पता है पाइथागोरस थ्योरम हमेशा किस पे लगती है, पाइथागोरस थ्योरम हमेशा राइट एंगल पे ही लगती है, इसके अलावा किसी नॉर्मल ट्रायंगल पे नहीं लगती है, ठीक है। तो देखिए ध्यान से देखिए, हमने इसको दिखाना यानी कि एक्स को दिखाना है, इसको मैंने सुविधा के लिए एक्स ले दिया, ठीक है। तो आप सबसे पहले देखिए कि जो सेमी सर्कल है, ठीक है, इसकी डायमीटर क्या है, ठीक है, ध्यान से दीजिए, डायमीटर कितनी है इसकी, पूरी एसी है, ठीक है, पूरी जो एसी है वो क्या है इसकी डायमीटर है। तो हम लिखेंगे कि जो डायमीटर है, ठीक है, डायमीटर ऑफ किसकी, सेमी सर्कल की, जो सेमी सर्कल बना हुआ है आपका उसका डायमीटर कितना होगा, दैट इज एसी होगा, कितना होगा, एसी। अब आपको पता है कि मैंने 9.3 को फिलहाल x मान लिया। अब 9.3 आपको पता है किसके इक्वल होता है, ए बी, यही तो था ए बी, ठीक है भाई, पीछे बता रखा ना मैंने कि जो ए बी है यहाँ से यहाँ तक वो कितना है, देखिए ए बी आपका जो ए बी है, ठीक है, ए से लेकर बी तक वो कितना है, 9.3 है, सॉरी ये ए बी था 9.3 और ये बी सी था कितना 9 पॉइंट, ये ए बी 9.3 और बी सी कितना है 1 है, ठीक है। तो आपने ये 9.3 लिख दिया है, ठीक है। तो आगे देखिए, कि ये पूरा एसी कितना, यही तो डायमीटर इसकी भाई, डायमीटर किसे बोलते हैं, जो एक कोने से दूसरे कोने तक जाती है। तो ये सेमी सर्कल है, आप पूरा बनाएंगे तो ये क्या बन जाएगा, सर्कल बन जाएगा आपका। तो ये इसका डायमीटर है, that is AC, ठीक है। तो एसी इक्वल टू कितना होगा, देखिए ए बी प्लस कितना होगा, बी सी होगा, ठीक है। तो ए बी, ए बी कितना है, 9.3, और उसको क्या मान रखा मैंने, एक्स मान रखा है, ठीक है। ए बी इक्वल टू कितना आपका, एक्स है, और प्लस बी सी कितना है, ये तो पता है 1 है, तो डायमीटर आ गया आपका ए सी। तो भाई रेडियस कितनी हो जाएगी, फिर रेडियस कितनी हो जाएगी सेमी सर्कल की, ठीक है, radius of semi circle, clear हो रही बात है। देखिए सेमी सर्कल की रेडियस तो क्या हो जाएगी, इस डायमीटर का ठीक आधा, यानी कि ओ ए, ओ ए बोलो या ओ सी बोलो या ओ बी, ओ डी भी तो रेडियस है। देखिए ओ डी भी क्या है, रेडियस है। अगर आप एक सर्कल खींचे, ये सर्कल खींचे, ठीक है, आपने सर्कल, तो ये सेंटर है, ये सेंटर से जाने वाली जो स्ट्रेट लाइन होती है ये डायमीटर है। किधर से भी खींच लो, इधर से इधर से, तो ये आधा इसका क्या हो जाएगा, ये रेडियस, ये रेडियस, ये रेडियस, ये रेडियस, ठीक है। ये पूरा क्या है, डायमीटर है, तो इसका आधा कर दो, तो इधर रेडियस, रेडियस, तो ये सारी क्या जा रही है, इसकी रेडियस जा रही है, क्लियर है। तो रेडियस क्या हो जाएगी, एक तो ओ ए बी रेडियस है, ध्यान दीजिए ओ ए बी रेडियस है, ओ सी बी रेडियस है, मैंने कहा ओ सी बी रेडियस है, और ओ डी बी क्या है, रेडियस ही भाई, ओ डी बी रेडियस है, और किसका आधा हो जाएगा, this is half of A C, यानी कि ए सी का आधा हो जाएगा जी, यानी कि O A equal to O C equal to O D आ गया आपका। ए सी का वैल्यू रख दो एक्स प्लस वन, और अपॉन में क्या चल रहा है आपका, टू चल रहा है, ठीक है। यानी कि रेडियस निकाल ली, यानी कि ये ओ डी चाहिए था मेन हमको। ओ डी क्यों चाहिए, ताकि इस पर हम पाइथागोरस थ्योरम लगा पाए, ठीक है। अब जरा देखिए इसके लिए ये तो आ गया आपका ओ बी, ये ओ डी आ गया कितना आपका x plus one upon two, लेकिन थोड़ा इसमें प्रॉब्लम ये होगी, आपको ये चाहिए होगा ओ बी, तो ओ बी कैसे निकलेगा, ध्यान दीजिए कि आपका ओ बी कैसे निकलेगा। तो ओ बी के लिए क्या करेंगे आप, ध्यान दीजिए, लगा ये बता रहा हूं मैं ओ बी कैसे निकलेगा। ये पूरा क्या है आपका ए बी है, ए बी में से क्या माइनस कर दीजिए आप, ओ ए माइनस कर दीजिए, ठीक है। क्या माइनस कर दीजिए, इस ए बी में से ओ ए माइनस कर दो तो आपका ओ बी निकल आएगा। कैसे, मैं बोल रहा हूं ए बी में से क्या माइनस कर दीजिए आप, ओ ए। तो ए बी, ए से लेकर बी तक आपको पता है कि जो ए बी है भाई वो कितना है, ए बी तो आपका एक्स है, एक्स मतलब दिस 9.3, ठीक है, आई बात समझ में। तो ये एक्स है, इसमें से ओ ए माइनस कर दो तो ओ ए, ओ ए कितना आपका, ओ ए तो ये है देखिए x plus one upon two, ठीक है। तो ये कर दिया आपने x minus x plus one upon two, ठीक है। आप इस पर ब्रैकेट लगा लें क्योंकि आगे माइनस है, क्लियर है। आप यहाँ एलसीएम लेंगे तो एलसीएम क्या आ रहा है, टू आ रहा, टू एक्स ब्रैकेट खोल दो minus x and minus one, तो आपका जो ओ बी आ गया वो आ गया आपका टू एक्स में से एक्स गया, x minus one upon two आ गया, ठीक है। ये आपका ओ बी आ गया। अब देखिए इस राइट ट्रायंगल में, ठीक है, इसी में लगाएंगे हम पाइथागोरस थ्योरम, हमेशा राइट ट्रायंगल पे ही लगती है। तो हम लिखेंगे in right triangle.
ट्रायंगल का नाम क्या है देखिए ओ बी डी है, ठीक है, in right triangle O B D, ठीक है। इसमें लगाएंगे हम क्या, बाई पाइथागोरस थ्योरम, बड़ी इंपॉर्टेंट थ्योरम है राइट एंगल के लिए। पाइथागोरस थ्योरम क्या कहती है, पाइथागोरस थ्योरम ये कहती है कि जो सबसे बड़ी वाली साइड यानी कि हाइपोटेनस का स्क्वायर इक्वल टू क्या होता है, देखिए परपेंडिकुलर का स्क्वायर प्लस बेस का स्क्वायर या बेस का स्क्वायर प्लस परपेंडिकुलर का स्क्वायर, इनको आगे पीछे भी आप लिख सकते हैं। हाइपोटेनस कहलाती है सबसे बड़ी वाली साइड यानी कि जो 90 डिग्री के ठीक आगे होती है, ये 90 है ना, इसके ठीक जो आगे साइड होती है इसको हाइपोटेनस बोलते हैं, दैट इज ओडी। आपका कितना आ गया है ओडी। परपेंडिकुलर बोलते हैं आप जिसपे ये एंगल बना होता है ऐसे स्ट्रेट, ठीक है, परपेंडिकुलर, तो दैट इज बीडी। तो यही बीडी आपको निकालना है, और कितना निकालना है बीडी, देखिए अंडर रूट 9.3 यानी कि रूट एक्स आना चाहिए, ठीक है, तो वो ऑटोमेटिक उसके लिए भी हो जाएगा। तो इसके अकॉर्डिंग तो आप किसी को भी प्रूव कर सकते हो बल्कि, ठीक है। तो बीडी और बी बेस मतलब ये है आपका ओबी, ठीक है, ओबी आपका क्या है भाई, बेस है ओबी स्क्वायर। आपको बीडी चाहिए तो बीडी स्क्वायर कितना हो जाएगा, ये उधर गया किसका हो जाएगा माइनस का, तो ओडी स्क्वायर माइनस ओबी का स्क्वायर, ठीक है। अब आपको पता है ओडी, ओडी तो ये है, देखिए आपका ओडी कितना है x plus one upon two, तो ओडी की जगह आप रख दें यहाँ पे x plus one upon two square है तो क्या कर देंगे हम whole square. O B, O B देखिए मैंने अभी निकाला ओ बी ऊपर, ये देखिए x minus one upon two, तो रखिए x minus one upon two का होल स्क्वायर, ठीक है। इधर बी डी चल रहा है, ध्यान रखना इधर क्या चल रहा है बी डी, तो बी डी का स्क्वायर इक्वल टू आप इसका अलग स्क्वायर कर दें ऊपर वाले का, और टू का स्क्वायर कितना हो जाएगा फोर, यहाँ भी आप ऊपर वाले का स्क्वायर अलग कर दें यानी कि सेपरेट कर दिया, और टू का स्क्वायर नीचे हो जाएगा फोर। सेपरेट मतलब ऊपर नोमेटर का स्क्वायर अलग और डिनोमिनेटर का अलग, ऐसे ऊपर भी कर दिया। अब यहाँ पे प्रॉपर क्या लगेगा, फॉर्मूला लगेगा। चलिए पहले फोर तो आप एलसीएम ले लो, सेम है, ठीक है। तो आपका आ गया इधर एक्स प्लस वन का whole square minus x minus one का होल स्क्वायर, क्योंकि एलसीएम सेम है, ठीक है। तो यहाँ पे लगेगा आपका ए प्लस बी का होल स्क्वायर का फॉर्मूला, ठीक है। आपको पता है क्या होता है ए प्लस बी का होल स्क्वायर, ए का square plus two A B बीच में होता है, ठीक है, टू ए बी या किनारे भी लिख सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है, और प्लस किसका स्क्वायर होता है बी का स्क्वायर, यहाँ भी लगेगा लेकिन माइनस है इसलिए ब्रैकेट के अंदर लगाओ फॉर्मूला, ए का square plus two A B plus नहीं होगा क्या होगा माइनस होगा, क्यों होगा माइनस देखिए क्योंकि माइनस है, ठीक है, तो इसलिए माइनस का होगा, प्लस क्या होगा बी, बी मतलब वन का स्क्वायर, ये लगा देंगे आप ए प्लस बी का होल स्क्वायर इस पर, इसमें माइनस वाले के लिए माइनस कर देंगे, ठीक है आप। और आप देखिए अपॉन में क्या चल रहा है फोर चल रहा है। अब देखिए जी एक्स स्क्वायर ऐसे ही रहेगा, ये टू वन जा टू एक्स रहेगा, वन का स्क्वायर तो वन होता है, यहाँ ब्रैकेट खोल दो, ये प्लस का किसका हो जाएगा माइनस का, माइनस माइनस क्या हो जाएगा प्लस टू वन जा टू एक्स हो गया, और ये प्लस का माइनस वन का स्क्वायर वन ही होता है, अपॉन में क्या चल रहा है जी फोर चल रहा है, ठीक है। ये आ गया आपका बी डी का स्क्वायर। अब देखिए आप क्या क्या कटा है इसमें, एक्स स्क्वायर से x square cancel, plus minus आप ऐसे कट कर दें, ठीक है, बढ़िया करके यहाँ पे वन से वन भी कर दे, तो टू एक्स से टू एक्स कितना बचा आपका, टू एक्स से टू एक्स बचा आपका फोर एक्स अपॉन Four, this is B D square. Four से फोर कैंसिल हो गया, फोर से फोर क्या हो जाएगा कैंसिल, तो आपका B D square equal to आ गया सिंपली एक्स, या आप क्या लगा देंगे इसका अंडर रूट लगा देंगे, स्क्वायर का क्या लगा देंगे इधर स्क्वायर रूट, यानी कि एक्स, और एक्स का मतलब क्या हो गया 9.3 हो गया। तो ये आपने क्या कर दिया, वेरीफाइड कर दिया या प्रूफ कर लिया जो आप बोलना चाहें, ठीक है। तो बी डी आपका रूट एक्स आ गया, यानी कि ये आ गया। देखिए तो एक्स का मतलब क्या था 9.3, तो देखिए बी डी क्या आ गया, देखिए 9.3 आया कि नहीं आया, इसी को मैंने वेरीफाई किया तो क्लियर हुआ कैसे हुआ। तो ये आपका एक जनरल फॉर्म आ गया, यानी कि इसको आप किसी पे भी अप्लाई कर सकते हो। मान लीजिए यहाँ पे आपका 9.1 आ गया तो ये चलता रहेगा, ऐसे ही वेरीफाई कर लेंगे आप। मान लो 5.2 आ गया, 5.3 आ गया, तो बस x के अकॉर्डिंग ये आपका वेरीफाई मैंने कर दिया, ठीक है। इस तरह से आप इसको वेरीफाई कर सकते हैं कि ये बी डी वाकई में 9.3 है अंडर रूट के अंदर, ठीक है। तो बिल्कुल चेक कर लिया, काफ़ी थोड़ा लंबा वीडियो हो गया होगा, ठीक है, क्योंकि थोड़ा क्वेश्चन ही थोड़ा मज़ेदार भी था और थोड़ा लेंथी होना ही था उसने, क्योंकि काफ़ी चीज़ें इस क्वेश्चन में जा रही थी, ठीक है। तो कोई दिक्कत नहीं, आपको बढ़िया करके समझ में आना चाहिए। मेन उद्देश्य हमारा यही है कि आप बढ़िया करके सीखें, ठीक है। तो आपको अगर कोई भी दिक्कत हो तो आप पूरा वीडियो को एक बार दोबारा से देखें और कॉपी पेन पे पेंसिल वेंसिल प्रॉपर लेके आप अपने आप भी बनाने की कोशिश करें। कोई बात नहीं, मेहनत लेगी उससे कोई दिक्कत नहीं है, दो बार तीन बार ज़रूर देखिए ताकि आपको आ जाए। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ subscribe करें चैनल और share और like करना मत भूलिएगा। Thank you so much for watching this video.